पिछली लेक्चर में हमने S और P ब्लॉक का निमोनिक्स देख लिया था ठीक है और मैंने बताया था यह बड़ी इंपॉर्टेंट है इनको याद रखना अभी जस्त मैं बताऊंगा क्यों इंपॉर्टेंट है ओके S P हो गया इस लेक्चर में D और F का देख लेते हैं भाईया मेरे आओ D और F का देख लें कि D और F ब्लॉक के element को हम कैसे यादर करेंगे तो D ब्लॉक ओके D ब्लॉक का element याद करने का तरीका बता रहा हूं आपको कैसे होगा देखिए Scandium, Scooter, Yamaha, La, A, X, Scandium, Ittrium, Lengthenum, Actinum, Scooter, Yamaha, La, A, X, Scandium के बाद आप का जाता है Titanium, Titanium का क्या होता है T, Zara, Half, ठीक है कोई husband अपनी wife से बोला है T, Zara, Half, Titanium, Zarconium, Half, Titanium के बाद आता है Vanadium, वो नवाब था, ठीक है Vanadium, Nobunium और Tuntalum, ठीक है, वो नवाब था, ओके, उसके बाद आ जाता है Chromium, Molybdenum, और Tungustan, ठीक है एक जगह का नाम है Chromotan, ऐसे लिख सकते हैं हम लोग Chromotan, Chromotan, ठीक है Chromotan, एक जगह के नाम में ही पूरा इसकी फैमिली का नाम आ जाता है Chromotan, Chromium, Molybdenum, Tungustan, ठीक है और यह बड़े important है क्यों क्योंकि इनका exceptional है, tonic configuration होता है जहाँ जहाँ exceptional होगा, वहाँ वहाँ में आपको ऐसे करके उस फैमिली इस फैमिली में एकसेप्शन होगो ऐसे करके मैं आपको याद दिलाता चलूँगा Chromium, Molybdenum, Tungustan, उसके बाद से आ जाईए मन-तक-रे, ठीक है मन-तक-रे, मैगनीस्यम, मैगनीस्यम, एसको बोलता है टकनीसियम, रुहिनίอง, ठीक है टेकनीसियम, रहिनियम, ठीक है मन-तक-रे, अब उसके बाद से आज पाद जाईए, क्या ओता है iron family, iron family तो बड़ा आसान होता है, यह फेरस हिरस अब जानते हैं iron plus two oxidation इस्टेट में होता उसे क्या कहते हैं ferus कहते हैं तो देखिए ferus में ही उसकी पुरी family का नाम आ जाता है iron, osmium, rohenium और osmium ठीक है इसको rohenium बोलते हैं इसको rohenium बोलते हैं देखिए ध्यान रखिएगा ferus में iron rohenium और osmium और osmium जो होता है सबसे heaviest metal होता है, सबसे heaviest metal ओके, heaviest metal होता है उसके बाद iron के बाद आपका क्या आ जाता है, कोबार आ जाता है को रहे इंतजार, ठीक है यह तीन आर वाले बड़े confusion करते हैं इसको rohenium कहते हैं, इसको rohenium कहते हैं, इसको rohenium कहते है रोहडियम एच्छा रहा हल्का हल्का प्रनेंशियसन देखिए को रहे इंतजार कोबाल्ट रोहडियम और इरिडियम ठीक है को रहे इंतजार ठीक उसके बाद से निकल पड़े पटना निकल पड़े पटना या निकल पड़े पटने भी बोल सकतो है निकल पालेडियम आगे आया copper silver gold कौन आगे आया उके उसके बाद zinc cadmium mercury जिन्दगी कद्दू हो गई जिन्दगी कद्दू हो गई तो यह हो के लिए आपके d block के element जो सबसे important होते हैं आपके यहां कौन-कौन सा यहां से important होता यह एक तो आपके 3D series वाले element important होते हैं जो आपको maximum case में यही जरूत पड़ेंगे ठीक है उसके बाद से अगर किसी के जरूत पड़ती है तो यहां से यहां से लेके ऐसे करके इन सभी elementों की जरूत पड़ती है ठीक है इन सभी elementों की ओके क्या इस याद करने का तरीका क्या हुटा है ix Virata Scandium Titanium को मिला कि Scotty देखे ऐसे करे नहीं ऐसे याद रहे कि सक्ति सक्ति PA skandyon Tejno play के होगे सक्ति और kadar मद्री का सक्ति व उ executive कर्मन मतलम मन में सक्ति करो सक्ति व और कर्मन यह 3D सिरिच का याद करने का तरीका होता है और बाकी ऐसे ऐसे करके तुम्हेने बता ही दिया है समझ में आ रहा है तो आपको प्रियोडिक टेबल याद होना चाहिए ऐसे निमोनिक्स लिखना आना चाहिए अब F-Block में चलते हैं हम लोग कि F-Block का कैसे याद करेंगे भाई तो F-Block में हम देखते हैं आपका F-Block का देखिए यहाँ पर देखिए पहले 4F-Series को देखते है 4F-Series जिसको Lengthenite करते है तो Serium सीने पर नदिया प्रेम की समाई सीने पर नदिया प्रेम की यहाँ होगा समाई सीने पर नदिया प्रेम की समाई Serium Prosedymium कहते हैं इसको Serium कहते हैं इसको Prosedymium कहते हैं इसको Neodnium कहते हैं इसको Prometheum कहते हैं इसको Sumerium कहते हैं ठीक तो सीने पर नदिया प्रेम की समाई उसके बाद से आजाओ यूं गदगद यूं गदगद तब दिल हुआ ठीक है यूं गदगद तब दिल हुआ ठीक है यूरोपियम, गैडोलिनियम, टर्बियम, डिस्प्रोसियम और होलोनियम यूं गदगद तब दिल हुआ और तुमारा यार वाई भी लुटे रहा ठीक है और तुम्हारा यार लूटे रहा इसको बोलते है अर्बियम इसको बोलते है थुलियम इसको बोलते है इटर्बियम और इसको बोलते है लूटियम ठीक है तो सीने पर नदिया प्रेम की समाई यू गद गद तब्दिल हुआ और तुम्हारा यार लूटे रहा ठीक तो थोड़े पहलवान उनसे निप्टेंगे थोरियम इसको बोलते हैं प्रोटेक्टिनियम इसको बोलते हैं यूरोनियम इसको बोलते हैं नेप्चुनियम तो थोड़े पहलवान उनसे निप्टेंगे पुराने आम कम भी कहेंगे ठीक है पुराने आम पुराने आम कम भी कहेंग इसको बोलते है plutonium, इसको बोलते है amarycium, इसको बोलते है curium और इसको बोलते है berkelium, तो पुराने आम कम भी कहेंगे उसके बाद kefe, cf, kefe में, kefe में s, s फरमाए meidona, meidona, ठीक है, meidona, lara इसको बोलते है californium, इसको बोलते है aynsteinium, इसको बोलते है fermium, इसको बोलते है nobelium और इसको बोलते है laurentium तो देखिए थोड़े पहलवान उनसे निप्टेंगे, पुराने आम कम भी कहेंगे, kefe में as फरमाए meidona, lara इसमें exceptional वाले कौन से होते है, first के ये चार element, बतलब थोड़े पहलवान उनसे निप्टेंगे, और middle वाला element, और last वाला element इनका exceptional electronic configuration होता है, और 4D में first element, middle element, और last element ठीक है, 4F में first element, middle element, last element यहां आपके F block में exception यहीं यहीं पाया जाता है, first, middle or last के case में, याद कने का तरीका होता है, मैं यहाद कलाता हूँ कि first, middle or last, first होता है 58 atomic number, इसका 64 होता है, इसका होता है आपका 71 और इन में क्या होता है, तुम्हारा आपका कहां से start होता है, यह 90 से start होता है, 103 तक जाते हैं, तो यहाँ पर first के चार element में, electronic configuration में exception होता है, थोड़े पहलवान उनसे निप्टेंगे, middle element में होता है आपका, और last element में होता है तो exceptional वाला कैसे लिखते हैं, तरीका मैं उसको बता दूँगा, electronic configuration, तो पहली बात आप यह याद रखे, क्योंकि अगर आपको predictable learn होगा, तभी आप atomic number किसी का भी निकाल सकते हैं, अगर आपको atomic number पता है, तब electronic configuration किसी का भी आसानी से लिख सकते हैं, तो तीनों चीज़ों ए लाइक कर दो यार, सेयर कर दो, सस्क्राइब कर दो, ओके?